Welcome to Examguts. Examguts में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। देखिए, झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा JSSC CGL 2021 का Advertisement जारी कर दिया गया है और ये जो है 15/1/2022 यानी 15 जनवरी 2022 से 14 फरवरी 2022 तक ऑनलाइन आवेदन लिया जाएगा। लेकिन इसमें सबसे बड़े मुद्दा ये है कि अदर स्टेट वाला जो है Apply कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। तो चलिए इस पूरे विज्ञापन का पूरा जो विवरणिका है Advertisement का उसमें देखते हैं और आपको ये क्लियर कर देते हैं कंसेप्ट कि अदर स्टेट से अगर आप बिलोंग करते हैं तो आप Apply कर सकते हैं या नहीं, नहीं, क्योंकि झारखंड ने इस बार जो है अपने नियम में संशोधन करके चेंज किया है अपने नियमावली को। तो देखिए, यहाँ पे आपको एलिजिबल होने के लिए ऐसे तो आप पहले जान लीजिए कि टोटल इस चार पोस्ट के लिए निकाला गया है, जिसमें सहायक प्रशाखा पदाधिकारी, कनीय सचिवालय सहायक, प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी, पलानिंग Assistant के लिए। तो देखिए, ये दो कंडीशन को अगर आप फुलफिल करेंगे तभी आप Apply कर पाएंगे। तो पहला कंडीशन है कि अभ्यर्थियों को आयोग में आवेदन प्राप्त होने की अंतिम तिथि तक स्नातक अथवा समकक्ष उत्तीर्ण होना चाहिए। ये कंडीशन तो आप फुलफिल कर रहे हैं क्योंकि ग्रेजुएट होंगे आप तभी भर पाएंगे, ये तो आप होंगे ही, हर कोई जो मतलब होगा ग्रेजुएट कर ही लिया होगा लगभग, मैं ये मान के चलता हूँ, और वही इस फॉर्म के लिए इंटरेस्टेड होंगे, वही Advertisement के लिए इंटरेस्टेड होंगे और वही ये क्वेश्चन भी किए होंगे। लेकिन दूसरा कंडीशन ये इस बार झारखंड में के नियमावली में संशोधन करके कर दिया गया है कि अगर आप बाहर के राज्य से बिलोंग करते हैं, यानी आप जनरल में, क्योंकि आप बाहर के राज्य से Apply करते हैं तो आपको जनरल के सारा सीट दिया जाएगा, जनरल सीट पे ही अदर स्टेट वाले जनरल सीट पे ही फाइट करते हैं, ये तो सबको पता होगा। तो लेकिन ये अब देखिए कंडीशन क्या किया गया है, कंडीशन है कि उपयुक्त अनिवार्य योग्यता के अतिरिक्त अभ्यर्थियों को मैट्रिक या 10वीं कक्षा एवं इंटरमीडिएट या 10+2 कक्षा झारखंड राज्य में अवस्थित मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्थान से उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा तथा अभ्यर्थी को स्थानीयता रीति, स्थानीय रीति रिवाज, भाषा एवं परिवेश का ज्ञान होना अनिवार्य होगा। देखिए, अभ्यर्थी को स्थानीय रीति रिवाज, भाषा एवं परिवेश का ज्ञान होना अनिवार्य होगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि अगल बगल वाले जो राज्य हैं जैसे बिहार के हैं, उत्तर प्रदेश के हैं, तो ये सभी जो हैं झारखंड के आसपास के ही इलाके के हैं, तो स्थानीय रीति रिवाज और भाषा का जो है वहाँ के बुक से आप पढ़ सकते हैं, जैसा उसमें बुक में भी मिल जाएगा, आप एक पढ़ के एग्जाम दे सकते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि अगर आप बिहार या फिर कोई दूसरे स्टेट से हैं, यूपी या फिर और कोई दूसरे स्टेट से हैं, तो इसमें अगर आपने टेंथ या ट्वेल्थ झारखंड से किया है तो आप Apply कर सकते हैं इस Advertisement के लिए, आप JSSC CGL के लिए Apply कर सकते हैं।
लेकिन अगर आप दूसरे स्टेट से हैं और आपने जो है झारखंड से टेन दसवीं या बारहवीं या मैट्रिक या टेन प्लस टू नहीं किया है तो आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल नहीं हैं, क्योंकि न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता में ये दो क्वालिफिकेशन को इस बार ऐड कर दिया गया, ये दूसरा वाला जो है नया ऐड किया गया है। और वो कैंडिडेट यहाँ तक कि इसके लिए बाहर के स्टेट वाला क्या, झारखंड के खुद रहने वाले अगर जनरल कैंडिडेट हैं और उन्होंने यूपी या बिहार या दिल्ली से कर लिया है अपना मैट्रिक टेंथ और इंटरमीडिएट या टेन प्लस टू, तो वो भी इस फॉर्म को नहीं भर पाएंगे। जो कि झारखंड सरकार का ये नियम जो है बहुत कहा जाए तो अच्छा नहीं है और इसको लेकर के हाईकोर्ट में केस भी हुआ है, रांची हाईकोर्ट में, और अभी केस जो है चल रहा है। पता नहीं किस अटॉर्नी जनरल ने जो है झारखंड सरकार को ये जो है मशविरा दिया और अपना सलाह दिया, जो कि झारखंड सरकार, सॉरी माफ़ कीजिएगा, अटॉर्नी जनरल ने, एडवोकेट जनरल ने, जो कि झारखंड सरकार ने ये नियमावली में चेंज करके ये किया। तो आप लोग ये जान लीजिए कि जो अदर स्टेट से हैं, अगर उन्होंने झारखंड से मैट्रिक इंटर किया है तो आप Apply कर सकते हैं। ग्रेजुएशन आप कहीं से भी किए हो, लेकिन मैट्रिक इंटर जो है वो मोस्टली झारखंड से होना चाहिए। ग्रेजुएशन आपका कहीं से भी हो, अदर स्टेट वाले के लिए चलेगा, लेकिन मैट्रिक इंटर झारखंड से ही होना चाहिए। और ऐसा नहीं है कि झारखंड के सरकारी कॉलेज से होना चाहिए, झारखंड के किसी भी मान्यता प्राप्त, वो झारखंड में रहे, झारखंड एकेडमिक काउंसिल से मैट्रिक और इंटर का जो होता है उससे आपका होना चाहिए। ये हो गया। तो ये था कि आप अदर स्टेट के हैं तो क्या करें, तो आप देख लीजिए, अगर आपने Apply किया है तो मतलब आपने किया है वहाँ से तो आप Apply कीजिए, अदरवाइज आप एलिजिबल नहीं है इसके लिए तो मत Apply कीजिए। और अगर आप और कुछ पूछना चाहते हैं तो वीडियो में कमेंट कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में इसका सारा Syllabus और तैयारी के लिए हम पाथ Originator चैनल है मेरा, उसको आप सब्सक्राइब कर लीजिए, उस पर ये वीडियो आपको मिलेगा जीके, करंट न्यूज और रीजनिंग, मैथ सारा चीज़ के लिए। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो में कुछ नया जानकारी लेकर, कमेंट जरूर कीजिए।